अब खबर कोटा जिले से है जहां राजस्थान पेट्रोलियम डीलर एसोसियेशन द्वारा की गई हड़ताल का असर जिले में देखने को नहीं मिला बता दे कि नगर में सभी पेट्रोल पंपो पर देवरात तक पेट्रोल भरवाने के लिए लोग लंबी लंबी लाइनों में लगे रहे इसके तहती Petroleum Association के सदस्य शम्मी राय गुपता ने बताया कि राजस्थान Petroleum Association के निवडे से कोटा को अलग रखा गया है इसके बाद भी देवरात सभी पेट्रोल पंपों पर वाहनों की भीड देखी गई इसक्रम में उन्होंने बताया कि रविवाव से पेट्रोल डीजल पर कमिशन बढ़ाने और वैट कम करने की मांग को लेकर राजस्थान में पेट्रोल पंप बंद की घोशना की गई है कोटा से तेजपाल बगगा कि रखा गया